दोस्तों ये है yamaha की newly launch R15 V4 का metallic red colour. R15 V4 में टोटल पाँच कलर का ऑप्शन है। इसमें बहुत सारे बदलाव हुए हैं। इसमें mobile Bluetooth connectivity, new digital meter console, upside down fork suspension जैसे फीचर्स शामिल हैं। अब इसमें नए क्या क्या फीचर्स दिए हैं, माइलेज क्या है, प्राइस क्या है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो इसका जो फ्रंट है वो कम्प्लीटली चेंज कर दिया है और इसके वाइजर के ऊपर आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन और यहाँ पर आपको ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड का ग्लास मिलता है और यहाँ पर इसकी जो साइड मिरर है वही आपको पुराने वाले मिलते हैं और यहाँ पर आपको थोड़ी सी ब्लैक पियानो फिनिश मिलती है जिसके ऊपर आर वन फाइव का स्टिकर दिया गया है येलो कलर के साथ। और इसके मिडल में देखोगे तो यहाँ पर आपको चेंजेस देखने को मिलता है, जैसे कि यहाँ पर आपको एलईडी प्रोजेक्टर लाइट मिल जाती है जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर रही है और नाइट के लिए इसका जो लुक है वो काफ़ी अच्छा रहने वाला है। और इसके साइड में आपको एलईडी डीआरएल मिल जाती हैं। इसके जो इंडिकेटर हैं वो आपको हेलोजन टाइप के मिलते हैं जो कि ऑप्शनल हैं। अगर आप इसमें जो है एलईडी वाले इंडिकेटर भी लगवा सकते हैं। इसका जो फ्रंट वाला मडगार्ड है वो आपको ग्लॉसी रेड कलर का मिलता है। और दूसरा यहाँ पर आपको सबसे बड़ा बदलाव मिलता है इसके सस्पेंशन को लेकर। तो यहाँ पर आपको गोल्डन कलर के सस्पेंशन मिलते हैं जो कि अपसाइड डाउन फॉर्क टाइप के दिए गए हैं थर्टी सेवन एम एम डायमीटर के साथ में। और यहाँ पर आपको टू एटी टू एम एम की डिस्क ब्रेक मिलती है एबीएस के साथ में और 100 बाई 80 सेक्शन का टायर साइज मिल जाता है। 17 इंचेस के ब्लैक कलर के यहाँ पर आपको एलॉय व्हील मिल जाते हैं। इसके ऊपर आपको येलो कलर की आर वन फाइव की स्टिकरिंग मिल जाती है, जैसे कि यहाँ से आप इसके सस्पेंशन को देख सकते हैं। इसके मीटर कंसोल की बात करें तो इसका जो मीटर कंसोल है वो कम्प्लीटली चेंज कर दिया है। इसके साइड में आपको चेक इंजन की इंडिकेशन लाइट, गियर की न्यूट्रल लाइट, yamaha का लोगो, एबीएस की इंडिकेशन लाइट और यहाँ पर आपको turn signal indication, SMS alert, call alert, engine का टेम्परेचर की इंडिकेशन लाइट, और यहाँ पर आपको टाइम लैप्स, यहाँ पर आपको जो है फ्यूल की रीडिंग, यहाँ पर किलोमीटर पर आवर की स्पीड की रीडिंग, यहाँ पर आपको गियर पोजीशन की इंडिकेशन लाइट, आरपीएम की इंडिकेशन और यहाँ पर आपको डिजिटल क्लॉक मिलती है। इसमें आपको मोड में चलाने का ऑप्शन भी मिलता है। मोड का जो स्विच है वो आपको राइट हैंड साइड में हैंडल बार रोड के यहाँ पर दिया गया है और इसमें आपको मोबाइल ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की भी सुविधा मिल जाती है। आप अपने मोबाइल को ब्लूटूथ से कनेक्ट करके इसके डिजिटल मीटर कंसोल के सारे नए फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हैं। और इसके हैंडल बार रोड की बात करें तो इसके साइड में आपको low beam, high beam, passing switch, indicator और हॉर्न का स्विच मिलता है। और इसके दूसरी साइड में देखें तो यहाँ पर इसके जो स्विच हैं वो कम्प्लीटली चेंज कर दिए हैं, जैसा कि यहाँ पर आपको रेड कलर का स्विच मिलता है। इसी में आपको इंजन किल का स्विच और सेल्फ का स्विच, नीचे आपको हैजार्ड लाइट का स्विच मिलता है और नीचे की साइड में आपको जो है और मोड का स्विच मिल जाता है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया था। अगर इसके साइड प्रोफाइल की बात करें तो नीचे की जो थीम है वो आपको इसमें ब्लैक कलर की मिलती है, जो कि एक नया बदलाव है इस बाइक में। गोल्डन कलर के सस्पेंशन और येलो कलर की स्टिकरिंग इस बाइक के लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर रही है। बी थ्री से इसका जो लुक है वो v4 का काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर आपको आर वन वर्जन 4 का स्टिकर दिया गया है येलो कलर और ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन में। और नीचे की साइड में आपको yamaha की ब्रांडिंग मिल जाती है जो कि ब्लैक पियानो फिनिश के ऊपर दी गई है। इसमें 170 mm की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है। इसका जो इंजन है वो पूरा का पूरा कवर कर दिया गया है। और यहाँ से भी आप इसके चेंजेस को देख सकते हो, यहाँ भी आपको थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिल जाता है। इसका जो एरिया है वो साइड वाला भी यहाँ पर आपको फुली कवर्ड मिलता है जो कि ब्लैक पियानो फिनिश के साथ में। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको yamaha का लोगो, अगर आप इसके फ्यूल टैंक को देखोगे तो यहाँ से इसकी जो शेप है वो कम्प्लीटली चेंज कर दी गई है। यहाँ पर आपको ब्लैक कलर की पियानो फिनिश मिलती है जो कि आपको पहले नहीं मिलती थी। और 11 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिलती है। और यहाँ पर आपको yamaha कनेक्ट का लोगो देखने को मिल जाता है, जैसा कि इसमें मोबाइल ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का भी ऑप्शन दिया है। और इसकी सीटिंग पोजीशन की बात करें तो यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। सीटिंग की बात करें तो इसकी जो सीटिंग है वो काफ़ी कंफर्ट वाली मिल जाती है। नीचे की साइड में आपको जो है लॉकर मिलता है और यहाँ पर आपको रेड और येलो कलर के ग्राफिक्स मिलते हैं बीबीए के स्टिकर के साथ में। और यहाँ से आप जो है इसके जो है शेप को देख सकते हो जो कि एयर को पास करने के लिए दी गई है। यहाँ पर आपको प्लियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है। इसके रियर में दिया गया है 140 forty by seventy R seventeen section का टायर साइज, जिसमें आपको 17 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील, 220 mm की डायमीटर की डिस्क ब्रेक मिल जाती है एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम के साथ में। जैसा कि इस बाइक में आपको dual channel ABS braking system दिया गया है। और यहाँ पर आपको लिंक्ड टाइप का मोनोक्रॉस सस्पेंशन मिल जाता है। और इसके टायर के ऊपर यहाँ पर आपको एक टायर हगर मिल जाता है जो कि बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से काफ़ी मजबूत है। और इसके एग्जॉस्ट के ऊपर देखोगे तो यहाँ भी आपको चेंजेस देखने को मिलता है। इसके ऊपर आपको एक फाइबर की प्लेट दी गई है जो कि एड ऑन की गई है। और यहाँ पर इसकी जो पीछे की साइड में वो भी आपको फाइबर का पार्ट मिलता है। और यहाँ पर आपको ब्रेक पैड और एडजस्टेबल फुटरेस्ट। अब बात करें इसके रियर वाले प्रोफाइल की तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी मैट ब्लैकनेस मिल जाती है ऊपर की साइड में। और इसकी जो टेल लाइट है वो आपको वही पुरानी वाली मिलती है जो कि एलईडी में दी गई है। और इसके जो इंडिकेटर हैं वही आपको पुराने वाले मिलते हैं जो आपको आर वन फाइव बी थ्री में मिलते थे, जो कि हेलोजन में दिए गए हैं। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ से भी आप इसके स्टिकरिंग ग्राफिक्स को देख सकते हो जो कि सेम दिए गए हैं। यहाँ भी आपको रेड कलर और येलो कलर का कॉम्बिनेशन मिलता है। और यहाँ से भी आप इसके जो है स्टिकरिंग को देख सकते हो जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहे हैं इस बाइक को। अब चलते हैं इसके रियर की साइड में, तो यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साडी गार्ड मिलता है, एडजस्टेबल पिलियन के लिए फुटरेस्ट। और इसका जो चेन सेट कवर है वो आपको फाइबर में मिलता है जो कि ओपन दिया गया है। और यहाँ पर आपको राइडर के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड मिलता है जिसके ऊपर आपको side stand engine cut off का सेंसर मिलता है। और जैसा कि इस बाइक में आपको छह गियर मिल जाते हैं तो इसमें आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिलता है। बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया है 155 सीसी का liquid cooled four stroke S Four valve BS6 engine जो देता है 18.4 पीएस की पावर 10,000 आरपीएम पर और 14.2 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है 7500 आरपीएम पर। इसके एडिशनल फीचर्स हैं position light, side stand engine cut off switch, dual horn, gear position indicator, swift timing light, BBA indicator, mobile Bluetooth connectivity. इसका कर्व वेट है 142 केजी। तो अब मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट करा देता हूं। तो जैसा कि बाइक स्टार्ट है और यहाँ से आप इसके इंजन के साउंड को नोट कर सकते हैं दोस्तों। अब दोस्तों मैं आपको इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट करा देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट के साउंड को भी नोट कर सकते हो। जैसा कि इसका जो एग्जॉस्ट है वो थोड़ा सा चेंज कर दिया है। अब मैं बात करूँ दोस्तों इसके माइलेज की, तो इस बाइक में आपको 40 से 45 किलोमीटर प्रति लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं तो। तो अब बात करें इसके प्राइस की, तो Yamaha R15 V4 के Metallic Red कलर की एक्स शोरूम कीमत है एक लाख अड़सठ हज़ार छः सौ रुपये। ये एक्स शोरूम प्राइस मैंने आपको बताया है TANUSHKA AUTO YAMAHA मध्यम ग्राम कोलकाता शोरूम का। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप इसकी ऑन रोड कीमत जानना चाहते हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।